कि कहते हैं कि मेहनत कभी जायर नहीं जाती वो कभी ना कभी अपना रंग जरूर लाती है कुछ ऐसा ही हुआ तेज गेद बाद नवदीप सैनी के साथ नवदीप की कहानी बहुत ही नायाब है वो हर तकलीफ से लड़ते हुए इतने काबिल बने कि भारतिय चैन करता उन्हें नीली जर्शी देने पर मजबूर हो गए नवदीप ने टीम इंडिया में जगा बनाने के लिए काफी तकलीफे सही पर अंत में नतीज़ा बहुत अच्छा मिला है आज वो राश्ट्रिय टीम में चुन लिए गए हैं त्रावडी का रहने वाला नवदीप एक आम परिवार से तालुक रखता है हलांकि उसके पिता सरकारी ड्राइवर थे पर आमदरी इतनी नहीं थी कि परिवार अपने बेटे की इच्छा पूरी कर सके नवदीप के पिता इस हालत में नहीं थे कि वो क्रिकट अकाडमी की फीस भर पाते इसके बाद भी उसने अपनी इच्छा मणने नहीं दी और संगर्स जारी रखा नवदीप टैनिस गेंज से अभ्यास करने लगा इस से उसको फाइदा मिला कि इसकी गेंदो की गती बढ़ने लगी नवदीप के पास उन दीनों अच्छे स्पोर्ट शूज भी नहीं थे लेकिन कल रात वेस्टन डीज और भारत के बीच पहले टी ट्वेंटी मैच में बने मैन अफ दा मैच में घर में खुशी का माहूल बन गया नवदीप सैनी के घर बधाई देने वालों का तांता लग गया मुख्यमंतरिम नोहरलाल ने भी टी ट्वेंटी मैच में बने मैन अफ दा मैच चुने जाने के बाद नवदीब सैनी को बढ़ाई दी निलो खेडी से मौझूदा भाजपा विधायक भगवान दसकबीर पंती समित नवदीब के घर बढ़ाई देने वाल का तांता लगा हुआ है नवदीब के मैं आउदा मैं चुने जाने पर उसके घर में खुशी का माहुल है सानु बढ़ी खुशी है जी, साठे बच्चे ने बहुत बदिया परदशन किता मैं बधाय गुरू तेरा लग लग शुकर है मेरा बच्चा अगे भी मेनित करेगा, अगे भी परदशन बदिया करेगा सानु बहुत खुशी है जी खेल दिखाया है बाई नभदीव सेनी ने और हमाँ बड़ी खुशी भी है कि छोटे से शाहर का बच्चा जहां इस तरह की उसको ज्यादा कोई फैसलीटी दई मिली सुवी दाई ने मिली फिर भी उन्होंने अपने एक जनून से एसा मुकाम आसिल किया भारत्य क्रिकर टीम म का हिस्सा है पर कल जो उन्होंने पहला 2020 में वेस्ट इंडी में उनका बहत्रीन परदर्शन रहा उन्होंने तीन विक्टे ली और जिस तरह से उनका आखरिया वरता उनने मेडन वह उनका रहा और एक विकट उसमेली तो लगता है कि आने वाड़ा सभाय नभदीव शैनी का है भरतियर के टीम का एक मजबूत हिस्सा होगे उनके बिना पूरी की पूरी टीम अधुरी रहेगी ऐसा मुझे पूरा विश्वास है क्योंकि उनके एक जनून है लगन है जो इस तरह के एक छोटे से से जो बिना किसी सुवी धाओं के जब इतना बड़ा उनका मासिल कर ल जो भी इस प्रकार का काम करके और इस जिले का नाम बढ़ाया उनको शुक कामना और माशा करता हूं उनके लिए शुक कामना के वह आगे इसी प्रकार सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें